नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Abhishek Rajak में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूनिवर्सिटी की परीक्षाओं के संबंधित। जैसा कि आप सभी को पता होगा, प्रदेश में कोरोना संक्रमण को देखते हुए अभी भी लॉकडाउन चल रहा है और इसी इसी में छात्रों के मन में ये प्रश्न बार बार उठ रहा है कि एग्ज़ाम होगा या नहीं, क्या छात्रों को प्रमोट किया जाएगा। तो इन्हीं सभी बातों पे हम आज चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं, हमारे मोबाइल स्क्रीन पर एक न्यूज़पेपर का आर्टिकल है जिसमें बताया गया है, संक्रमण कम हुआ तो 20 जून से पहले नहीं हो पाएंगी परीक्षाएं, फाइनल ईयर की परीक्षाएं ही कराई जाने का बचा है विकल्प। तो चलिए पढ़ लेते हैं इस पूरी खबर को और हम आपको बताते हैं इस खबर में क्या है। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं, लिखा गया है सी सी एस एम यू हो या फिर दूसरे विश्वविद्यालय, सभी में फाइनल ईयर को छोड़कर बाकी कक्षाओं की परीक्षाओं के लिए अभी समय नहीं बचा है। तो यहाँ पे बता रहा है कि अगर उत्तर प्रदेश की कोई भी यूनिवर्सिटी हो तो सभी में फाइनल ईयर की जो परीक्षाओं को छोड़कर जो परीक्षाएं होती हैं उसमें अब समय नहीं बचा है। अगर संक्रमण कम होने पर 20 जून से भी परीक्षाएं कराई जाएं तो 20 अगस्त तक परीक्षाएं चलेंगी। यहाँ पे बताया जा रहा है अगर आपका जो एग्ज़ाम है वो 20 जून से स्टार्ट होता है तब भी आपका एग्ज़ाम ख़त्म होने में एक महीने का समय लगेगा। फिर एक महीने तक मूल्यांकन के बाद अक्टूबर में रिजल्ट जारी हो पाएगा। तो अगर आपका 20 अगस्त तक पेपर चलता है तो एक महीने के बाद मूल्यांकन होने के बाद अक्टूबर में आपका रिजल्ट आएगा। ऐसे में सभी दाखिला प्रक्रिया रुक जाएगी। ऐसे में अब फाइनल ईयर की परीक्षाएं कराकर ही समय से नए सत्र में एडमिशन हो जाए तो, तो भी गनीमत है। तो यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि मान लीजिए अगर आपका एग्ज़ाम 20 अगस्त तक ख़त्म हो जाता है और आपका रिजल्ट जो अक्टूबर तक आ जाता है, ऐसे में आप जब कहीं और एडमिशन लेंगे तो उसके संबंधित उसका भी डेट पीछे चला जाएगा। इससे जो नए सत्र की पढ़ाई स्टार्ट होगी वह भी प्रभावित होगी। फिर यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है, कैंपस कॉलेजों में परीक्षाओं को लेकर यूसीजी को जून के पहले सप्ताह में अपनी रिपोर्ट देनी है। तो सभी कैंपस और कॉलेजों को परीक्षा को लेकर यूसीजी को जून के पहले सप्ताह में रिपोर्ट देनी है। प्रदेश सरकार कुलपति की तीन सदस्यीय समिति से रिपोर्ट ले चुकी है। विश्वविद्यालय भी अपना पूरा डाटा अलग-अलग कर चुका है। फाइनल ईयर को छोड़कर कौन-कौन से कक्षा में कितने छात्र छात्राएं हैं इसका पूरा डाटा तैयार हो चुका है। तीन लाख पचहत्तर हज़ार छात्र छात्राएं वार्षिक प्रणाली में हैं, वहीं सवा लाख के करीब सेमेस्टर प्रणाली में है। सेमेस्टर में तीस फीसदी परीक्षाएं बची हैं, जबकि वार्षिक प्रणाली में सिर्फ दो पेपर हुए हैं। ऐसे में ये परीक्षाएं दो महीने से पहले खत्म नहीं होंगी।
हर साल करीब 18 लाख उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन होता है। ऐसे में कितना भी जल्दी क्यों ना हो, एक महीने से पहले मूल्यांकन नहीं हो पाएगा। इन स्थितियों के चलते सभी कक्षाओं की परीक्षाएं करा पाना संभव है। तो यहाँ पे देख सकते हैं साफ-साफ शब्दों में आपको कई ऐसे बातें बताई गई महत्वपूर्ण कि आप सभी का जो एग्ज़ाम है वो इस वर्ष तो हो ही नहीं पाएगा। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर वाले हैं उनको प्रमोट कर दिया जाएगा और जो थर्ड ईयर के हैं उनका पेपर कराया जाएगा। लेकिन अभी तक कोई भी ऑफिशियली नोटिस इस पर नहीं दी गई है। तो देखते हैं जब भी कोई ऑफिशियल नोटिस आती है तब फिर हम आपको नई वीडियो बना के बताएंगे। उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।